प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
22 अक्टूबर मंगलवार। पहला पाठ इफिसियों के नाम संत पौलुस का पत्र, अध्याय दो, पद संख्याएँ बारह से बाईस तक। वही हमारी शांति है, उन्होंने दोनों को एक कर दिया है। आप पहले मसीह से अलग थे, इस्राएल के समुदाय के बाहर थे, विधान की प्रतिज्ञाओं से अपरिचित और इस संसार में आशा और ईश्वर से रहित थे। आप लोग पहले दूर थे, किंतु यीशु मसीह से संयुक्त होकर आप अब मसीह के रक्त द्वारा निकट आ गए हैं, क्योंकि वही हमारी शांति है। उन्होंने यहूदियों और गैर यहूदियों को एक कर दिया है। दोनों में जो शत्रुता की दीवार थी उसे उन्होंने गिरा दिया और अपनी मृत्यु द्वारा विधि निषेधों की संहिता को रद्द कर दिया। इस प्रकार उन्होंने यहूदियों तथा गैर यहूदियों को अपने से मिलाकर एक नई मानवता की सृष्टि की और शांति स्थापित की है। उन्होंने क्रूस द्वारा दोनों का एक ही शरीर में ईश्वर के साथ मेल कराया है और इस प्रकार शत्रुता को नष्ट कर दिया। तब उन्होंने आकर दोनों को शांति का संदेश सुनाया।
आप लोगों को जो दूर थे और उन लोगों को जो निकट थे, क्योंकि उनके द्वारा हम दोनों एक ही आत्मा से प्रेरित होकर पिता के पास पहुँच सकते हैं। आप लोग अब परदेसी अथवा प्रवासी नहीं रहे, बल्कि संतों के सह नागरिक तथा ईश्वर के घराने के सदस्य बन गए हैं। आप लोगों का निर्माण उस भवन के रूप में हुआ है जो प्रेरितों तथा नबियों की नींव पर खड़ा है और जिसका कोने का पत्थर स्वयं मसीह है। उन्हीं के द्वारा समस्त भवन संगठित है। प्रभु के लिए पवित्र मंदिर का रूप धारण कर रहा है। उन्हीं के द्वारा आप लोग भी इस भवन में जोड़ दिए जाते हैं, जिससे आप ईश्वर के लिए एक आध्यात्मिक निवास बन जाएं। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 12 वाक्य संख्या 35 से लेकर 38 तक। तुम्हारी कमर कसी रहे और तुम्हारे दीपक जलते रहे। तुम उन लोगों के सदृश बन जाओ जो अपने स्वामी की राह देखते रहते हैं कि वह बारात से कब लौटेगा, ताकि जब स्वामी आकर द्वार खटखटाए तो वे तुरंत ही उसके लिए द्वार खोल दें। धन्य है वे सेवक जिन्हें स्वामी आने पर जागता हुआ पाएगा। मैं तुमसे यह कहता हूं, वह अपनी कमर कसेगा, उन्हें भोजन के लिए बैठाएगा और एक-एक को खाना परोसेगा। और धन्य है वे सेवक जिन्हें स्वामी रात के दूसरे या तीसरे पहर आने पर उसी प्रकार जागता हुआ पाएगा। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज का पहला पाठ इफिसियों के नाम संत पौलुस के पत्र से लिया गया है और इस पाठ के द्वारा संत पौलुस हमें गहरे आध्यात्म की ओर आगे बढ़ाता है और हमारी पहचान मसीह के साथ जोड़कर दिखाता है। इस पाठ के द्वारा संत पौलुस हमें समझाने की कोशिश करता है कि हमारी पहचान मात्र मसीह के द्वारा होनी चाहिए। चाहे हम किसी भी जाति बिरादरी के क्यों ना हो, चाहे हम किसी भी रंग या फिर बनावट के क्यों ना हो, हमारी एक ही पहचान है जो मसीह में निहित है और मसीह के अलावे हमारी कोई भी पहचान नहीं है।
आज के पहले पाठ में संत पौलुस हमारे सामने तीन महत्वपूर्ण बिंदु को रखते हैं हमारे मनन चिंतन के लिए। सबसे पहली बात है मसीह में शांति और एकता की स्थापना। हम जानते हैं कि यहूदियों के लिए यरूशलेम का मंदिर पवित्र मंदिर था और वे वहां आकर अपना पूजा पाठ करते थे, अपना धर्म से संबंधित कर्मकांड को वहां पर संपन्न करते थे। लेकिन जैसे जैसे प्रभु का वचन गैर यहूदियों के लिए मिलता है, वे भी यरूशलेम के मंदिर में प्रार्थना करने के लिए आते हैं और वहीं पर दो भाग बढ़ जाता है, एक गैर यहूदियों का और दूसरा यहूदियों का। इस तरह से हम देखते हैं कि जो गैर यहूदी लोग यरूशलेम में प्रार्थना के लिए आते हैं, उनके लिए एक अलग से स्थान निर्धारित किया जाता है और उसी प्रकार से यहूदी लोगों के लिए एक अलग ही स्थान निर्धारित होता है और दोनों के बीच एक दीवार को बनाया जाता है और इसी दीवार को गिराने के लिए और दोनों समुदायों के बीच एकता लाने के लिए संत पौलुस मसीह को लेकर के आते हैं। उनके बीच की दूरी और शत्रुता को संत पौलुस मसीह के द्वारा समाप्त करते हैं, उन्हें एक नई पहचान देते हुए। आज के पाठ में हम पढ़ते हैं, आप याद रखें कि पहले आप मसीह से अलग थे, इसराइल के समुदाय के बाहर थे, विधान की प्रतिज्ञाओं से अपरिचित और इस संसार में आशा और ईश्वर से रहित थे। आप लोग पहले दूर थे, किंतु ईसा मसीह से संयुक्त होकर अब आप मसीह के रक्त के द्वारा निकट आ गए हैं, क्योंकि वही हमारी शांति है। उन्होंने यहूदियों और गैर यहूदियों को एक कर दिया है। दोनों में शत्रुता की जो दीवार थी उसे उन्होंने गिरा दिया है। यहां पर संत पौलुस एक अवसर लेते हैं इफिसियों को संबोधित करते हुए कि उन्हें एक नई पहचान के द्वारा अपने को पहचानना है, एक गहरे आध्यात्मिक जीवन की ओर उन्हें बढ़ना है, एक ऐसा जीवन जो उन्हें आध्यात्मिक रूप से और अधिक मजबूत बनाएगा। अपनी पहचान को भूल करके सच्ची पहचान को रखने के लिए और उसे अपने जीवन में अंगीकृत करने के लिए एक अवसर देता है। और इसलिए यहाँ पर दोनों समुदायों के बीच के जो दीवार है उसे वह मसीह के नाम पर तोड़ देता है और उन्हें केवल एक ही पहचान देता है, मसीह के लोग। गलातियों के नाम संत पौलुस के पत्र अध्याय तीन वाक्य संख्या छब्बीस और अट्ठाईस में संत पौलुस कहते हैं, क्योंकि आप लोग सब के सब ईसा मसीह में विश्वास करने के कारण ईश्वर की संतति है। क्योंकि जितने लोगों ने मसीह का बपतिस्मा ग्रहण किया, उन्होंने मसीह को धारण किया है। अब ना तो कोई यहूदी है और ना यूनानी, ना तो कोई दास है और ना स्वतंत्र, ना तो कोई पुरुष है और ना स्त्री। आप सब ईसा मसीह में एक हो गए हैं। यहाँ पर संत पौलुस गलातियों को समझाते हुए यह बताने की कोशिश करता है कि उन लोगों की पहचान केवल यीशु मसीह है और यीशु मसीह के नाम पर ही उन्हें शांति और विशेष वरदान और कृपाएँ मिलती हैं। हम नबी ईसायास के ग्रंथ अध्याय सत्तावन वाक्य संख्या 19 में पढ़ते हैं, जहाँ पर वचन कहता है, मैं दुखियों को यह कहकर शांति प्रदान करूँगा, जो दूर और जो निकट है सबको शांति। यहाँ ईश्वर की शांति न केवल उसके नजदीक बैठे लोगों के लिए है, बल्कि उन सभी लोगों के लिए है जो दूर है। हो सकता है यहाँ पर भौतिक दूरी की बात नहीं, यहाँ पर आध्यात्मिक दूरी की बात महत्वपूर्ण होती है। जो आध्यात्मिक रूप से ईश्वर से दूर हो गए हैं, उनके लिए भी ईश्वर की शांति होती है। जैसे ही हम ईश्वर को पहचानने लगते हैं, हमारा जीवन ईश्वरमय हो जाता है। हमारी पहचान मसीह के द्वारा होती है। और इसी बात को संत पौलुस कहते हैं कि मसीह के द्वारा हमें शांति और एकता मिलती है। दूसरी महत्वपूर्ण बात है जिसे संत पौलुस कहते हैं कि ईश्वर के साथ संबंध और परिवार का हिस्सा बनना। यहां पर संत पौलुस बताने की कोशिश करता है कि मसीह के द्वारा न केवल हमारी बाहरी मेल मिलाप होती है, बल्कि आंतरिक रूप से हम ईश्वर की संतति बन जाते हैं। हमारे जीवन में आंतरिक परिवर्तन आ जाता है, जिसके द्वारा हम ईश्वर के दत्तक पुत्र और पुत्रियाँ बन जाते हैं। और इसी बात को समझाने के लिए संत पौलुस कहता है कि प्रभु के द्वारा हम अपने आप को ईश्वर के परिवार से जोड़ते हैं और यही हमारी सबसे बड़ी पहचान है। कुरिन्थियों के नाम संत पौलुस के दूसरे पत्र अध्याय 5 वाक्य संख्या 17 और 18 में हम पढ़ते हैं, जहाँ पर वचन कहता है, इसका अर्थ यह है कि यदि कोई मसीह के साथ एक हो गया है तो वह नई सृष्टि बन गया है। पुरानी बातें समाप्त हो गई हैं और सब कुछ नया हो गया है। यह सब ईश्वर ने किया है। उसने मसीह के द्वारा अपने से हमारा मेल कराया और इस मेल मिलाप का सेवा कार्य हम प्रेरितों को सौंपा है।
यहाँ पर संत पौलुस बड़े ही अच्छे शब्दों का प्रयोग करते हुए हमारे रिश्ते को ईश्वर के साथ जोड़ता है और इस लय के द्वारा बताता है कि हम उसे कभी भी इनकार नहीं कर सकते हैं। पौलुस क्या कहता है? यदि कोई मसीह के साथ एक हो गया है तो वह नई सृष्टि बन गया है, पुरानी बातें समाप्त हो गई हैं और अब सब कुछ नया हो गया है। जैसे ही हम मसीह के साथ जुड़ जाते हैं, हमारा पुराना स्वभाव, हमारा पुराना पुराना मनोभाव सब कुछ समाप्त हो जाता है। हमें एक नया पहचान मिलता है और वह पहचान है मसीह के सेवक। और उसी सेवा कार्य को करने के लिए संत पौलुस कहता है कि हम उसी सेवा कार्य को करने के लिए और उसी संदेश को देने के लिए प्रभु के द्वारा और ईश्वर के द्वारा हम भेजे हुए हैं। और इसी बात को संत पौलुस आज एफेसियों को संबोधित करते हुए हमसे कहना चाहते हैं। इस प्रकार उन्होंने यहूदियों तथा गैर यहूदियों को अपने से मिलाकर एक नई मानवता की सृष्टि की और शांति की स्थापना की है। उन्होंने क्रूस द्वारा दोनों का एक ही शरीर में ईश्वर के साथ मेल कराया और इस प्रकार शत्रुता को नष्ट कर दिया है। तब उन्होंने आकर दोनों को शांति का संदेश सुनाया, आप लोगों को जो दूर थे और उन लोगों को जो निकट थे, क्योंकि उनके द्वारा हम दोनों एक ही आत्मा से प्रेरित होकर पिता के पास पहुँच सकते हैं। हमारा केवल एक ही माध्यम है, एक ही रास्ता है, और वह रास्ता है यीशु मसीह, जो हमें ईश्वर के साथ जोड़ता है, ईश्वर के साथ नए संबंध को जोड़ने के लिए मदद करता है। और इस प्रकार से हम एक नई सृष्टि का रचना करते हैं, जहाँ पर केवल हमारा एक ही परिचय होता है, ईश्वर की संतान। तीसरी महत्वपूर्ण बात को रखते हुए संत पौलुस कहते हैं कि आध्यात्मिक भवन और मसीह की भूमिका हर एक मानव जाति के लिए महत्वपूर्ण होता है। जैसे ही हम मसीह को स्वीकार करते हैं, हमारे जीवन में एक आमूलचूल परिवर्तन आता है और उसके द्वारा हम अपने जीवन में एक आध्यात्मिक निवास स्थान बनाते हैं मात्र ईश्वर के लिए। और उसी के बारे में संत पौलुस अपनी बातों को रखता है। आप लोगों का निर्माण उस भवन के रूप में हुआ है जो प्रेरितों तथा नबियों की नींव पर खड़ा है और जिसके कोने का पत्थर स्वयं ईसा मसीह है। उन्हीं के द्वारा समस्त भवन संगठित होकर प्रभु के लिए पवित्र मंदिर का रूप धारण कर रहा है। उन्हीं के द्वारा आप लोग भी इस भवन में जोड़े जाते हैं, जिससे आप ईश्वर के लिए एक आध्यात्मिक निवास बने।
हर दुविधा को, हर प्रकार के व्यवधान को हटाकर और मसीह के रक्त के द्वारा, आत्मा के द्वारा हमें यह वरदान मिलता है कि हम ईश्वर के लिए एक आध्यात्मिक निवास बनाएँ। हम गलातियों के नाम संत पौलुस के पत्र अध्याय दो वाक्य संख्या बीस में पढ़ते हैं, जहाँ पर वचन कहता है, मैं अब जीवित नहीं रहा बल्कि मसीह मुझमें जीवित है। अब मैं अपने शरीर में जो जीवन जीता हूँ उसका एकमात्र प्रेरणा स्रोत है ईश्वर के पुत्र में विश्वास, जिसने मुझे प्यार किया और मेरे लिए अपने को अर्पित किया। यहाँ पर संत पौलुस एक गहरे आध्यात्म को हमारे सामने रखना चाहता है कि हमारी पहचान मात्र मसीह के साथ होना चाहिए और वही हमारे जीवन का, हमारे भवन का केंद्र बिंदु है। और संत पौलुस कहते हैं कि अब से मैं नहीं बल्कि मसीह जीवित हैं और मेरे विश्वास के द्वारा मैं इसका प्रमाण देता हूँ कि मेरे जीवन में केवल मसीह रहते हैं। और वही प्रामाणिकता के साथ हमें कैसे अपने आध्यात्म को आगे बढ़ाना है, आज के पाठ के द्वारा संत पौलुस हमें मार्ग दिखाता है। हम नबी ईसायास के ग्रंथ अध्याय 28 वाक्य संख्या 16 में पढ़ते हैं, जहाँ पर वचन कहता है, प्रभु ईश्वर यह कहता है, देखो मैं सिय्योन में सुदृढ़ नींव के रूप में कसौटी पर कसे हुए बहुमूल्य कोने का पत्थर रखता हूँ, जो इस पर भरोसा रखता है कभी निराश नहीं होगा। जो उस पत्थर पर जो स्वयं मसीह है, भवन को बनाने के लिए मजबूती देता है, जो उस पर भरोसा करता है, विश्वास करता है, उसे कभी निराशा नहीं होगी। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज के पहले पाठ के द्वारा हमको एक नई पहचान को लेकर के और जो पुरानी पहचान जिसे हम अपने लिए बनाए हैं उसको भूल करके एक ऐसे समुदाय की रचना करने के लिए संत पौलुस प्रेरित कर रहा है, जहाँ पर हम सभी का केवल एक ही पहचान होना होगा, वह है ईश्वर के पुत्र पुत्रियाँ। और जब हम ऐसे जीवन को जीने लगते हैं तो हमारे जीवन में ईश्वर प्रदत्त खुशी और शांति प्राप्त होती है। और उसी जीवन को कैसे जिया जाए, इसी के बारे में आज के सुसमाचार में प्रभु हमसे कहते हैं कि तुम्हारी कमर कसी रहे और तुम्हारे दीपक जलते रहें। प्रभु यहाँ पर हमें चौकस में अपने जीवन को बिताने के लिए कहते हैं। लगातार अपने को बनाए रखने के लिए, ईश्वर के साथ जोड़े रखने के लिए और हर बार तैयार रखने के लिए यहाँ पर प्रभु यीशु कहते हैं और ज्योति को जलाए हुए रखने के लिए कहते हैं। और इन वचन के साथ प्रभु यीशु हमें तीन महत्वपूर्ण बिंदु को अपने जीवन में अंगीकृत करने के लिए सामने बुलाते हैं। पहले बिंदु है आध्यात्मिक तैयारी और सतर्कता। हमें लगातार सतर्क रहना है, आध्यात्मिक रूप से तैयार रहना है और उसके लिए एक जीवंत उदाहरण यहाँ पर प्रभु हमसे कहते हैं कि तुम्हें एक सेवक की भांति कमर कसकर और दिया जलाकर लगातार निगरानी करते रहना चाहिए। और सेवक का उदाहरण देते हुए प्रभु दूसरी महत्वपूर्ण बात को कहते हैं कि हमारी धन्यता हमारी तैयारी में है, हमारे बने रहने में है, हमारी सतर्कता में है। हम जितने सतर्क रहते हैं हम उतने ही धन्य बनते हैं, क्योंकि हम भावी चुनौतियों का सामना करने में सक्षम होते हैं और प्रभु के द्वारा दिए हुए अनो-, अनमोल उपहार को अपने जीवन में लाने के लिए तैयार हो जाते हैं। और तीसरी महत्वपूर्ण बात है कि मसीह की सेवा कार्य करते हुए हमें विनम्रता और प्रेम लेकर के आना है। यहाँ पर सुसमाचार में प्रभु यीशु स्वयं कहते हैं कि जब स्वामी अपने घर आएगा और सेवक को जागता हुआ पाएगा तो वह तैयार होकर उन्हें बैठाएगा और एक-एक को खाना परोसेगा। और इस प्रकार का उदाहरण देते हुए प्रभु यीशु हमें कहना चाहते हैं कि हमें उसी प्रकार से लगातार दूसरों की सेवा में अपने आप के जीवन को समर्पित करते रहना चाहिए। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, हमारे ख्रिस्तीय जीवन को लगातार वचन एक मजबूती प्रदान करता है। यदि हम वचन को गहराई से मनन चिंतन करते हैं तो हम अपने जीवन का सही मूल्यांकन करते हैं। और आज हम अपने जीवन का मूल्यांकन आज के दोनों पाठों के द्वारा कर रहे हैं। अपने सच्चे पहचान को जानने के लिए एक अवसर हमें आज के दोनों पाठ दे रहे हैं और उस पहचान को लगातार बनाए रखने के लिए एक मार्ग बताया जा रहा है। आइए हम प्रभु से प्रार्थना करें, ईश्वर से दया की याचना करें कि हमारे जीवन में सदैव हम मसीह के नजदीक बने रहें और मसीह की कृपा के द्वारा हम ईश्वर के लिए एक आध्यात्मिक भवन का निर्माण करें, ताकि स्वयं ईश्वर इसी जीवन में हमारे साथ रहे, हमें शांति दे, हमें क्षमा दे, हमें बहुत सारी कृपाओं से भर दे। आइए हम इस वरदान के लिए प्रभु से प्रार्थना करें। हे सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद पिता तेरे सारी कृपाओं के लिए जिन्हें हम अपने जीवन में पाते हैं और महसूस करते हैं। आज के वचन के द्वारा जो हमें कृपा मिल रही है प्रभु, उन सभी कृपाओं के लिए हम आभार देते हैं, आभार प्रस्तुत करते हैं पिता। और जिस वरदान को तू अपने पुत्र के द्वारा हमें देता है, हम उसे अपने जीवन में अंगीकृत करें। हम अपने जीवन में तेरे लिए एक ऐसे आध्यात्मिक निवास बना सकें जहां पर तू आकर हमें शांति, कृपा, दया और विभिन्न वरदानों से भर देगा, ताकि हम एक ऐसे पहचान को लेकर के अपने ख्रिस्ती जीवन को जी सकें जो पहचान मसीह के द्वारा हमें प्राप्त होता है। हम यह वरदान मांगते हैं हमारे प्रभु ख्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।